अक्सर अन्म ने देखा कि जब आप किसी कंपनी में काम कर रहे होता है तो यहाँ पर employees की कुरसी यानि कि जो lower level की employees होते हैं उनकी यहाँ पर job खतरे में होती है लेकिन जब आप PCB या फिर पाकिस्तान cricket सो जुड़े होता है तो यानि कि boss जो होता है चेर्मेन उसी की कुरसी यह देंगे भारत ले जाओ यहां से वर्ल्ड कप को हमारे यहां लेओ तो बहुत सारी अटकर लेती लेकिन अब यहाँ पर जो fresh update आई है वह यह नजम सेथी को लेकर नजम सेथी की यहाँ पर कुरसी पर खतरा मंडराने लगा और हो सकता है कुछ जिनों में आपको नजम सेथी चेर्मेन के पद से इस्तीफा देते हुए नजर आए तो बहुए ऐसा क्या है यह मुद्धा तो बहुए यह चीज़ कंफर्म करिये किसने पाकिस्तान फेडरल मिनिस्टर ने और उनका कहना है कि बहुए जो पूर पाकिस्तान के यहाँ पर रिप्लेस कर सकते हैं नजम सेथ थी को वो उनके सामने बतौर कंटेंडर खड़े हुए तो भाई यह कितनी बड़ी खबार है बहुत बड़ी खबार कि पाकिस्तान की क्रिकेट बूर्ट की जो हालत है वो वैसे क्रिकेटिंग तर्फे ठीक चलती है लेकिं आने वाले जो बड़े प्रोजेक्ट हैंने कि नजम सेठी का यहाँ पर जो कुरसी है वो खतरे में पढ़ जाती है अब इस बात में कितनी यहाँ पर सच्चाई होगी आने वाले टाइम में पता चल जाएगा लेकिन अभी जो तलवार लटकी है नजम सेठी के ओपर वो लटकी है एशिया कप को लेकर मुझे लग रहा है कि यहाँ पर जो हटाने वाली बात है पीसीबी के चेर्मेन नजम सेठी को वो तब आएगी जब यहाँ से अगर पाकिस्तान से बाहर जाता है एशिया कप अगर पाकिस्तान से किसी और देश में शिफ्ट होता है एशिया कप तो कहीं न कहीं पाकिस्तान के इस चेर्मेन को जो तो बाई चीफ सेलेक्टर तो बाई शाहिद अफरीदी है और बाकी जो मैंना कुछ चीज़े बताई कि यहाँ पर हटने सकती है और कहीं ने कहीं जब इस मोर पे इस खबर पर जब पुष्टी लेगी जब यहाँ पर साइन ओफ कर देंगे जब यहाँ पर पाकिस्तान से कहीं और देश चला जाएगा इश्यकप तब इस खबर पे मोहर भी आपको लगती हुई नजर आ जाएगी तो यह बड़ी खबर चेर्मेन का इस्तीफा हो सकता है और जका अश्रफ वापस से PCB के चेर्मेन आपको बनते हुए नजर आ सकते हैं तो यह कहना किसका है पाकिस्तान क के फ्रेडरल मिनिस्टर का आपके क्या कुछ रहा है भाई इस वीडियो का लेकर क्या लगता है इश्यकप कहां पर होगा और पाकिस्तान के चेर्मेन नजम सेठी की कुरसी जानी चाहिए नहीं जानी चाहिए कुछो कुछ भी लगता हुमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरू बता है